14 नुवंबर को दिल्ली के मीराबाग इलाके में हुए एक्सिडेंट की CCTV फुटेज सामने आई है जसाथ से में 15 साल की एक मासूम बच्ची की माथ हो गई थी और कई लोग घायल हुए थे इस फुटेज में साफ देखा जा सकता है कि वाइट फॉर्चुनर कार 100 किलोमेटर की तेज रफतार से भी आगे भाग रही थी जिसने रोड पर जा रहे है अन्ने लोगों को भी उड़ा दिया वाइट फॉर्चुनर कार चालक का नाम डॉक्टर कमर कुमार बहरिया बताया जा रहा है वो स्वयम भी गंभी रूप से घायल है और उसका इलाज होस्पिटल बे चल रहा है बहराल पुलिस मामले के चांच कर रही है और चांच के बाद ही तमाम चीजें साफ हो पाएं और उनकी रिपोर्ट हेडलाइन सहल चल रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को ज़रूर दबाए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे